Hi, this is Ritu Rattewal and you are with Unacademy Studios Placebo, India का नंबर वन चैनल है NEET और AIIMS की प्रिपरेशन के लिए। आज हम लोग रेस्पिरेशन का मैं तुम्हें बेसिक कॉन्सेप्ट बता चुकी हूँ कि प्लांट्स में या एनिमल्स में किसी में भी अगर किसी सेल में रेस्पिरेशन होती है तो वो कैसे होती है। ग्लूकोज के ब्रेकडाउन को रेस्पिरेशन कहते हैं हम, ठीक है। ग्लूकोज तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के, और तोड़ना कैसे है, हमने उसको ऑक्सीडाइज करना है, धीरे धीरे स्लोली ऑक्सीडाइज करना है। स्लो ऑक्सीडेशन ग्लूकोज का धीरे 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 करके उससे हमने एनर्जी निकालनी है, इसी को हम रेस्पिरेशन कहते हैं। सो रेस्पिरेशन का पहला स्टेप ग्लाइकोलिसिस है, जो कि आज मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी। चलो शुरू करते हैं। <clears throat> प्लस पे आ, जो बच्चे अभी तक नहीं जुड़े हैं उनके लिए मैसेज है। अनअकैडमी प्लस यदि आप अवेल नहीं कर रहे हो, यदि आपको जानकारी नहीं है तो मैं बता देती हूँ। ये एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो कि NEET की प्रिपरेशन कराता है। Physics, Chemistry, Biology के 40 टीचर्स मिलके आपको NEET क्लियर कराने की कोशिश करते हैं। इस प्लेटफॉर्म पर सब लगे पड़े हैं, जिसको जो चैप्टर बच्चों को लगता है कि नहीं आता वो चैप्टर करा रहा है, कोई कोई टेस्ट सीरीज़ करा रहा है, कोई क्रैश कोर्स करा रहा है। सो एवरीबडी is teaching. आप जिस भी पोजीशन पे खड़े हैं अपनी NEET की तैयारी पे, एक पोजीशन आगे धक्का देने के लिए अनअकैडमी प्लस काम करता है। तो इन टीचर्स में से एक मैं भी हूँ। मैं अपना पूरा सिलेबस पढ़ाती हूँ, प्लस वन का, प्लस टू का, Zoology का, Botany का। सिलेबस पढ़ाने के साथ साथ जैसे कुछ पार्ट तो बेसिक सिलेबस का भी चल रहा है, ख़त्म नहीं हुआ है, जनवरी के एंड तक में भी या फेब के मिड तक सिलेबस ख़त्म हो जाएगा मेरा वहाँ पे। आ, जो बच्चे अभी ज्वाइन करेंगे आपको सिलेबस की रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएंगी। जो भी मैंने वहाँ आज तक पढ़ा है सारा कुछ रिकॉर्डेड पढ़ा है। जैसे आप यूट्यूब पे रिकॉर्डेड क्लास देखते हैं ना, वैसे आप वहाँ पे रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं। साथ में मैं क्रैश कोर्स चला रही हूँ जिसपे कि मैं सब कुछ दोबारा से रिवीजन करा रही हूँ, तो आप क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। क्रैश कोर्स का सेकंड पार्ट आने वाला है दो चार दिन के अंदर, जिसमें जो बचा हुआ सिलेबस है उसको मैं रिवाइज़ कराऊंगी। इनफैक्ट क्रैश कोर्स में भी बहुत कुछ बचा है रिवाइज़ कराने के लिए, तो तुम वो मेरे साथ रिवाइज़ कर सकते हो वहाँ पर। साथ में आनंद मनी सर के साथ आगे जाके, थोड़ा और आगे जाके मैं कोर्स बनाऊंगी जिसमें मैं तुम्हें बोर्ड्स की तैयारी कराऊंगी, ठीक है। बोर्ड्स की पहले मार्च तक बोर्ड्स की करेंगे, फिर उसके बाद NEET की तैयारी करेंगे। देन एक और छोटू सा प्यारा सा कोर्स बनाऊंगी जिसमें सिर्फ तुम्हारा क्विक रिवीजन होगा, भैया ये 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 टॉपिक आते हैं, ये ये क्वेश्चन आते हैं NEET में, इनको लर्न कर जाना, मतलब हर एक एक दिन में एक एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा इस तरीके से। सो, तुम ये चीज़ें कैसे पा सकते हो, ठीक है। सारा सब्जेक्ट पढ़ने के लिए और सभी टीचर्स से पढ़ने के लिए सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन लेना है। मेरा चाहे एक कोर्स चल रहा हो, चाहे दो कोर्स चल रहा हो, सभी कोर्सेज पढ़ने के लिए सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन लेना है, ठीक है। सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है देखिए, Unacademy Learning App को प्ले स्टोर पे जाओ, ये डाउनलोड करो, इसको इंस्टॉल कर लो। ऐप इंस्टॉल करके ओपन करते हो, ओपन करके फ्रंट पेज ऐसे आएगा, यहाँ पे प्लस के उस पर क्लिक कर देना, नीचे आइकन आएगा, फिर बड़े सारे आइकन्स आएंगे। So you go to NEET and AIIMS icon, उस पर क्लिक कर देना। फिर जैसे क्लिक करोगे ऐसे खुलेगा, then you click on get subscription. Now आपकी मर्जी है आप कितने समय के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं। यदि आप तीन महीनों के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं, और तीन महीने अभी सही रहेगा जो NEET 2020 वाले बच्चे हैं, तीन महीनों के लिए यदि तुम ज्वाइन करोगे तो अभी वो मेंबरशिप तुमको सिर्फ तेरह हज़ार रुपये में मिल जाएगी, तेरह हज़ार फाइव हंड्रेड, तेरह हज़ार पाँच सौ में मिल जाएगी। ठीक है, देखो यहाँ पे फीस पंद्रह हज़ार लिखी हुई है, but I can get you ten percent off by giving you a code. Similarly अगर अभी तुम प्लस वन के बच्चे हो, प्लस टू में जा रहे हो, पूरा एक साल पढ़ना चाहते हो मुझसे, so you can go for one year subscription, जो तुम्हें वैसे थर्टी थाउजेंड लिखा हुआ है, but I can give it to you for twenty seven thousand rupees. और टू इयर्स वाले बच्चे जो अभी दसवीं में हैं, ग्यारहवीं बारहवीं दोनों साल मुझसे पढ़ना चाहते हैं, धांसू तैयारी करना चाहते हैं Biology की, तो वो टू ईयर सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और उसके लिए तुम्हारा फीस रहेगा फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़। और साथ में एक मिनट, now better, साथ में फोर्टी एट का दस परसेंट ऑफ कर दो, फोर्टी थ्री थाउजेंड में तुमको ये मिल जाएगा। तो इसमें इस सब्सक्रिप्शन में तुम सभी टीचर से पढ़ सकते हो, जिससे तुम्हारा मन करता है उससे पढ़ो। कम कैसे करना है, दस परसेंट कम कैसे करना है, देखो किसी पे भी क्लिक करो जो तुम्हारा रेलिवेंट ऑप्शन है। मान लो वन ईयर वाले पे क्लिक किया, सो एक मिनट एक मिनट, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, हाँ ये रहा। वन ईयर वाले पे क्लिक किया तो यहाँ पे थर्टी थाउजेंड फीस दिखाएगा, उसको पे नहीं करना। ऊपर जाना, यहाँ ब्लैंक स्पेस आएगा, इसमें ये कोड भर देना ज़रा, रितु लाइव, रितु मेरा नाम है और लाइव क्लासेस है वहाँ पे, रितु लाइव कोड भर के अप्लाई दबाओगे तो उसी वक्त दस परसेंट ऑफ दिखाएगा तुमको। हर एक से दस परसेंट ऑफ लेने का यही तरीका है, ये कोड डाल देना, ठीक है। और ये कोड सफिशिएंट है, मेरी क्लासेस में तुमको एंट्री मिल जाएगी इस कोड से और बाकी टीचर्स की क्लासेस में भी। ओके, चलो ग्लाइकोलिसिस चलते हैं। ये ग्लाइकोलिसिस पहले पढ़ेंगे, बाद में पहले समझ लेते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी रीडिंग बाद में करेंगे। देखो तुमको मैं बेसिक इंट्रोडक्शन दे चुकी हूँ ग्लाइकोलिसिस का, अगर तुमने नहीं लगाया तो पिछला क्लास लगाओगे तुम लोगों को क्लियर हो जाएगा कि ग्लाइकोलिसिस कहाँ पे हो रहा है, क्या हो रहा है। फिर भी एक बार दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ। देखो बेटा जी, ये कोई भी सेल है, चाहे ये कोई प्लांट सेल है, चाहे ये कोई एनिमल सेल है, चाहे ये कोई फंगल सेल है, ठीक है, कोई भी सेल है, चाहे ये कोई बैक्टीरियल सेल है, ग्लाइकोलिसिस तो सब में होगा ही होगा, क्योंकि यार सबको एटीपी चाहिए ना। बैक्टीरिया को भी जिंदा रहने के लिए एटीपी चाहिए, फंगस को भी जिंदा रहने के लिए एटीपी चाहिए, एनिमल प्लांट सबको एटीपी चाहिए। एटीपी सब कैसे बनाएंगे? ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करके एटीपी बनाएंगे। अब ग्लूकोज बड़े सारे स्टेप में ब्रेक डाउन होता है, एक बार में नहीं ग्लूकोज, ये जो धज्जियां उड़ गई ग्लूकोज की, लो जी एनर्जी एनर्जी निकल गई, बम फूट गया, ऐसे नहीं, धीरे धीरे। अरे वाह बेटा, धीरे धीरे ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा और एनर्जी रिलीज होगी और वो एनर्जी आप एटीपी में कन्वर्ट कर दोगे। तो पहला स्टेप जो ग्लूकोज के ब्रेकडाउन का है उसको ग्लाइकोलिसिस कहते हैं, ठीक है। ये चाहे आप एनारोबिक रेस्पिरेशन करना चाहते हो, बिना ऑक्सीजन वाली रेस्पिरेशन करना चाहते हो जैसे कुछ बैक्टीरिया करते हैं, या आप एरोबिक रेस्पिरेशन करना चाहते हो, ऑक्सीजन के साथ रेस्पिरेशन करना चाहते हो, वो आपकी मर्जी है। कैसे भी कोई भी ऑर्गेनिज्म रेस्पिरेशन करेगा, ग्लाइकोलिसिस तो उसमें होगा ही होगा। ग्लाइकोलिसिस पहला स्टेप है, ठीक है। सो मान लो ये कोई यूकैरियोटिक सेल है, मान लो कोई प्लांट या एनिमल सेल है, तो यहाँ पे उसका माइटोकॉन्ड्रिया है, this is the mitochondria. So mitochondria के अंदर बाकी के स्टेप्स होंगे रेस्पिरेशन के। पहला स्टेप ग्लाइकोलिसिस यहाँ पे होगा साइटोप्लाज्म के अंदर। अगर ये कोई बैक्टीरियल सेल होता, बताओ तो, अगर ये कोई बैक्टीरियल सेल होता तो उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया तो होता नहीं, तो उसका ग्लाइकोलिसिस यहीं पे होता साइटोप्लाज्म के अंदर, क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस तो साइटोप्लाज्म के अंदर होता है ना, उसके लिए कोई माइटोकॉन्ड्रिया नहीं चाहिए ना। सो बैक्टीरिया के भी साइटोप्लाज्म में होगा, प्लांट सेल के भी साइटोप्लाज्म में होगा, एनिमल सेल के भी साइटोप्लाज्म में होगा। ग्लाइकोलिसिस हमेशा साइटोप्लाज्म में होगा। पहली बात समझ में आ गई, क्योंकि ये NEET का क्वेश्चन बनता है, what is the site of glycolysis, it is in the cytoplasm, ठीक है। तो शुरू कैसे होता है, ये कोई सेल है, भूखा मर रहा है, एटीपी चाहिए, तो ये शुरू होएगा ग्लूकोज से। ग्लूकोज भी क्या, सुक्रोज से। मान लो हम प्लांट सेल की बात कर रहे हैं, suppose we are talking about a plant cell, ठीक है जी। तो प्लांट सेल में जनरली आपको सुक्रोज मिलता है, ठीक है। अगर स्टोर किया हुआ आप सामान निकाल रहे हो तो स्टार्च से भी तोड़ना पड़ सकता है, ठीक है। अगर सुक्रोज या स्टार्च सारे हैं ही कार्बोहाइड्रेट, तो आपको ग्लूकोज बनाना पड़ेगा सबसे पहले, वो ईजी है। स्टार्च से भी आप ग्लूकोज बना सकते हैं, क्योंकि स्टार्च है क्या, ग्लूकोज की लंबी सी चेन ही तो है, glucose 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 की लंबी सी चेन है, उसको आप ब्रेक डाउन करके ग्लूकोज बना सकते हैं, या फिर आप सुक्रोज से ग्लूकोज बना सकते हैं, लेकिन बनाओगे आप ग्लूकोज ही। जो ये एनसीईआरटी में तुम्हारा दिया हुआ है, सुक्रोज से तुम ग्लूकोज बना सकते हो। अब कैसे बनेगा ये, सुक्रोज किसकी बनी होती है, ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज। ये ग्लूकोज है, this is fructose. Glucose और फ्रक्टोज को जोड़ के सुक्रोज बनी होती है। तो एक एंजाइम डालते हैं हम यहाँ पे, इन्वर्टेज, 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 इन्वर्टेज डालते ही ये टूट जाता है और अब ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज सेपरेट हो जाते हैं दोनों।
सेपरेट हो गया। अब ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों से ही आ, आप ग्लाइकोलिसिस कर सकते हैं, लेकिन <clears throat> आप ग्लूकोज से पढ़ोगे, आपके सिलेबस में ग्लूकोज है, ठीक है। चलो अब देखो क्या होता है। Fructose can be converted into glucose ना, आइसोमर होते हैं ना दोनों, लेकिन वो तुमको नहीं चाहिए, तुम ग्लूकोज से शुरू करो। आओ देखते हैं क्या होता है। This glucose is the starting point of glycolysis. Glycolysis का मतलब ही ग्लूकोज का ब्रेकडाउन है, ठीक है जी। सो ग्लूकोज स्टार्टिंग पॉइंट होना ही होना है। ग्लाइको मतलब ग्लाइकोलाइसिस, लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन। सो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन ग्लाइकोलिसिस में होना है। ग्लूकोज से शुरू कर देंगे। ग्लूकोज में कितना कार्बन रहता है? छह कार्बन रहता है। अब टेन स्टेप्स में, यहां से लेके यहां तक मैं दस स्टेप समझाऊंगी तुमको। दस स्टेप के अंदर मैं इसको तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल्स में तोड़ दूंगी। एक ये तीन कार्बन सीसीसी और एक ये सीसीसी। छह कार्बन के कंपाउंड को हमें तीन कार्बन के दो कंपाउंड्स में तोड़ना है। ग्लाइकोलिसिस के एंड प्रोडक्ट क्या होंगे? तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल्स। क्या नाम है इनका? पायरुवेट। पायरुवेट। सो एक पायरुवेट का मॉलिक्यूल ये हो गया, एक पायरुवेट का मॉलिक्यूल ये हो गया। तो ग्लाइकोलिसिस स्टार्ट एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स होगी, एंड जो होगी दो पायरुवेट मॉलिक्यूल पे एंड हो जाएगी। ये पहली बात तो अपने को याद रखना है। अब ये दस स्टेप याद करने हैं। अब ये दस स्टेप तुम लोगों को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगते हैं, लेकिन इस क्लास में मैं तुम्हें लर्न कराने की कोशिश करूंगी और हर स्टेप पे क्या क्या होता है वो भी बात करेंगे। आओ चलो आ जाओ, यहाँ से बात करते हैं। <clears throat> देखो सबसे पहले देखो ग्लूकोज से शुरू कर रहा है, एनसीईआरटी का डायग्राम है ये। ग्लूकोज, ग्लूकोज ले लो, याद करो, ये लो ग्लूकॉन डी का एक डब्बा ले लो। ग्लूकॉन डी होता है ना, ग्लूकॉन डी, इमेजिन कर लो एक डब्बा है, तुमने ग्लूकॉन डी का डब्बा ले लिया, ग्लूकॉन डी का डब्बा ले लिया। इस ग्लूकॉन डी के डब्बे में जैसे हम स्ट्रॉ घुसाते हैं ना ग्लूकॉन डी पीने के लिए, वैसे एक फॉस्फेट घुसा दो इसके अंदर। सबसे पहला काम तुम्हें ये करना है, ग्लूकोज के अंदर एक फॉस्फेट घुसा दो, ठीक है। तो ये डब्बा था तुम्हारा ग्लूकॉन डी वाला, ग्लूकॉन डी वाला डब्बा, उसके अंदर एक फॉस्फेट घुसा दो। तो ये तो बेचारा बहुत परेशान हो गया, मेरे अंदर फॉस्फेट घुस गया एक, ठीक है। तो क्या बनेगा ग्लूकोज से? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट।
ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, पहला स्टेप, ग्लूकोज के अंदर एक फॉस्फेट घुसा दो। अब कहीं से तो ये फॉस्फेट लाओगे तभी तो घुसाओगे ना, तो एटीपी याद करो, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एटीपी के साथ तीन तीन फॉस्फेट हैं, तो क्यों ना मैं एटीपी का एक फॉस्फेट निकाल दूं और इसके अंदर डाल दूं। सो यहाँ पे एक एटीपी यूज कर लेती हूँ मैं। आओ, I will use one ATP, इसका एक फॉस्फेट यूज कर लेती हूँ, क्या बचेगा? एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट बचेगा, दो ही फॉस्फेट रह गए। पहले स्टेप में हमने क्या किया, फॉस्फेट को एटीपी से लेके घुसा दिया ग्लूकोज के अंदर, ग्लूकॉन डी के अंदर, ठीक है जी। दूसरा, अब मज़ा नहीं आ रहा यार, इसको कुछ चेंज करो, ये कितना बदसूरत टाइप से है, तो इसको किसी फ्रूट में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तुम्हें पता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज जो होते हैं वो आइसोमर होते हैं, है ना। तो इस ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की गंदी शक्ल की जगह मैं फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना लेती हूँ इसका, ठीक है, फ्रूट सुंदर भी लगेगा। सो, अच्छा, यहाँ पे एक एंजाइम होता है बेटा, ये एक एंजाइम याद करना है यहाँ पे अपने को, हेक्सोकाइनेज, ये इंपॉर्टेंट है। पहले स्टेप में हेक्सोकाइनेज, ये, ये अपने को याद रखना है, it's a very important enzyme. Then second बात, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की गंदी शक्ल अब बना लेते हैं, कोई सुंदर सा फ्रूट बना लेते हैं, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना लेते हैं इसको। आओ, इसकी बदसूरत शक्ल को यहाँ पे फ्रूट बना लेते हैं, ठीक है, फ्रूट बना लिया और यहाँ पे एक फॉस्फेट तो लगाना ही है, फॉस्फेट लगा हुआ है। सो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को मैं कन्वर्ट कर लेती हूँ फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। इसके लिए कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है, तुमने सिर्फ आइसोमर बनाया तो यहाँ पे एक एंजाइम डाल दो, आइसोमेरेस, that is all, ठीक है। दो स्टेप सीख लिए तुमने। फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट को अब तोड़ना है यार, हम ना बड़े डिस्ट्रक्टिव हैं, ग्लूकोज को पहले मार दिया फॉस्फेट से, है ना, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना दिया, फिर मज़े नहीं आ रहा, इसकी शक्ल चेंज करो, सुंदर बनाओ इसको, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना दिया। अब फ्रक्टोज को हमने दो पार्ट्स में तोड़ना है, मज़े नहीं आ रहे यार, फ्रूट को ना हम काटना चाहते हैं बीच में से, ठीक है। अब फ्रूट को काटने के लिए क्या किया तुम, इसमें एक और फॉस्फेट घुसा दो। जैसे ही तुम इसमें एक और फॉस्फेट घुसाते हो ना, फ्रूट बेचारा दो टुकड़ों में टूट जाता है, ठीक है। सो बड़ी परेशानी है वैसे फ्रूट को, लेकिन क्या करें, साइकिल ऐसे ही चलता है। सो इसके अंदर एक और फॉस्फेट घुसा दो। अब ये जो फ्रूट है इसके अंदर दो फॉस्फेट घुसा दो, एक इस साइड से फॉस्फेट घुसा दो, एक you know कैसे बनाऊं, how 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 कैसे बनाया जाए, एक और फॉस्फेट घुसा दो, दो फॉस्फेट घुसा देते हैं इसके अंदर, क्या बनेगा? फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट। बिसफॉस्फेट का मतलब होता है दो फॉस्फेट। अब दो फॉस्फेट घुसा दिया, अब दूसरा फॉस्फेट कहाँ से आया? तुम लोगों को पता ही है, ये एटीपी को लूटने के काम है और कुछ नहीं है। एक और फॉस्फेट घुसाने के लिए एक और एटीपी यूज करना पड़ेगा, एटीपी का एक और फॉस्फेट निकालना पड़ेगा। तो ये चीज़ लिख लेते हैं ज़रा, एक एटीपी से हमने फिर से एडीपी में कन्वर्ट कर दिया। बाकी कोई एंजाइम नहीं चाहिए, देखो तुम्हें सिर्फ हेक्सोकाइनेज लर्न करना, बाकी कोई एंजाइम नहीं चाहिए क्योंकि एनसीईआरटी में दिया नहीं हुआ। इतनी बात समझ में आई है? बोलो, हाँ जी, बोलो बोलो बोलो। वॉल्यूम कैसे कम हो गई भैया, क्या हो गया, क्या बातें मारते रहते हो? हो गया इतना इजी था, कुछ नहीं, ये स्टेप लर्न हो गए। सिर्फ मेरे को आज की क्लास में तुमको स्टेप लर्न करवाने हैं और कुछ नहीं करना है, ठीक है। ग्लूकोज में एक फॉस्फेट फास घुसा दी, एक एटीपी यूज कर दिया, ठीक है। ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, शक्ल नहीं पसंद आई, चेंज कर दो, आइसोमर बना दो, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। फ्रक्टोज को तोड़ने का मन कर रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है, दो फॉस्फेट घुसा दो, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट। देखो अपन ने कहाँ तक कर लिया, अपन ने यहाँ तक कर लिया, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट तक, ठीक है। तीन स्टेप आगे, अब मैं इसको मिटा रही हूँ, आगे कर दूँ, चलो I am I am erasing this. अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो। डन। अब देखो, अब आ जाओ आगे, फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट की बहुत बुरी हालत हो चुकी है, फॉस्फेट की बहुत बुरी हालत हो चुकी है, उसकी सीना छलनी छलनी हो गया है यार, इतना फॉस्फेट तुमने उसमें घुसा दिया है। अब इतनी जगह तुम फ्रूट को कट मारोगे तो फ्रूट के दो टुकड़े तो होंगे ही होंगे ना। तो फ्रक्टोज इतनी बुरी तरीके से छिल चुका है कि अब वो तीन कार्बन के दो कंपाउंड्स में टूट जाएगा। छः कार्बन का था ना फ्रक्टोज वन सिक्स बिसफॉस्फेट, छः कार्बन है, दो फॉस्फेट है हमारे पास, तो मैं उसको तोड़ दूंगी, तीन कार्बन इधर, तीन कार्बन इधर, एक फॉस्फेट इसको दे दो, एक फॉस्फेट इसको दे दो। ऐसा मॉलिक्यूल जिसके पास तीन कार्बन हो, ठीक है, और एक फॉस्फेट हो, उसको ट्रायोस फॉस्फेट कह देते हैं। सो ये आगे दो मॉलिक्यूल्स में टूट जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, जिसको कहते हैं ट्रायोस फॉस्फेट। ट्रायोस फॉस्फेट, इधर भी ट्रायोस फॉस्फेट।
ठीक है जी, कौन सा स्टेप हो गया? One two three fourth. Fourth step में हमने दो ट्रायोज फॉस्फेट बना लिए। कुछ नहीं है, तीन कार्बन प्लस एक फॉस्फेट का कंपाउंड है, ट्रायोज फॉस्फेट, ट्रायोज फॉस्फेट। लेकिन इनकी फॉर्म्स थोड़ी सी अलग हैं। ये एक एल्डिहाइड है, एक बनेगा एल्डिहाइड, एक बनेगा कीटोन। तुम लोगों को पता है ना, Chemistry में पढ़ा ना, एल्डिहाइड और कीटोन आपस में चेंज होते रहते हैं। एल्डिहाइड कीटोन में कन्वर्ट हो सकता है, कीटोन एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो सकता है। सो यहाँ पे बनेगा क्या? ग्लिसरल्डिहाइड बनेगा। यार तीन कार्बन है, ऑफकोर्स तीन कार्बन के साथ ग्लिसरल्डिहाइड ही बनेगा, अगर एल्डिहाइड बनेगा तो। अरे तुम लोग को दिख नहीं रहा ना ये, रुको यहाँ, यहाँ बना देती हूँ, रुको। मैं ये कह रही हूँ कि अगर तीन कार्बन है यहाँ पे मेरे पास, तीन कार्बन में अगर मुझे एल्डिहाइड ग्रुप लगाना है तो ग्लिसरल्डिहाइड ही बनेगा ना यार। तीन कार्बन के कंपाउंड को ग्लिसरॉल नहीं कहते, तीन कार्बन उनमें O H O H O H होता है तो ग्लिसरॉल होता है, उसको एल्डिहाइड बना दो, glyceraldehyde. Glyceraldehyde three phosphate, glyceraldehyde three phosphate, और यहां पे बनेगा कीटोन, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट, दो हाइड्रोक्सी डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन, एसीटोन क्या होता है? कीटोन, एसीटोन फॉस्फेट। समझ में आ गया? तीन कार्बन एक फॉस्फेट के दो कंपाउंड्स बनेंगे, ये एल्डिहाइड बनेगा, ये कीटोन बनेगा, और ये दोनों एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकते हैं। ये these are inter convertible. तो ये पांचवा स्टेप है, जो इंटर कन्वर्टेबल वाला स्टेप है, पांचवा स्टेप है ये। अब देखो ये आगे साइकिल को कंटिन्यू करेगा, तो जितना भी ये बनेगा ना, इसको डीएचएपी भी बोल देते हैं, ढाप, डीएचएपी, ढाप, ठीक है, डीएचएपी, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। ये किसी काम का नहीं, तो ये सारा का सारा इसमें कन्वर्ट हो जाता है। इसको क्या बोलते थे? पागल, पीजीएएल, फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड भी बोल सकते हैं ना इसको। ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट को फॉस्फेट आगे लगा दो, फॉस्फोग्लिसरेल्डिहाइड भी बोल देंगे, ठीक है, पीजीएएल, पागल, ठीक है। अब देखो पागल आगे भाग जाएगा, पागल यहाँ से आगे स्टेप्स निकालेगा, ढाप कुछ नहीं कर सकता, ढाप उधर जाके चला जाएगा, पागल में कन्वर्ट हो जाएगा और आगे चलेगा। तो अब जो भी बनेगा उसके दो मॉलिक्यूल्स बनेंगे, क्योंकि अब हमारे पास दो मॉलिक्यूल्स आ गए ना, तो एक ग्लूकोज से पहली बात तो अब दो मॉलिक्यूल बन चुके हैं ना, तीन कार्बन इधर, तीन कार्बन इधर, तो अब जो भी सब चीज़ बनेगा सब कुछ ट्वाइस में बनेगा, ये इमेजिन कर लेना, ट्वाइस पे बनेगा। देखो अपन ने कितने स्टेप पूरे कर लिए, one two three four five, पांच स्टेप हो गए। अब देखो मैंने तुम्हें क्या कहा था, रेस्पिरेशन is oxidation. हाँ भाई बच्चों, वॉल्यूम कम क्यों है यार? यार मैं माइक दूसरा मंगाऊंगी, मैं माइक दूसरा मंगाऊंगी, ठीक है।
ठीक है। <coughs> नाउ नाउ ग्लिसरल्डिहाइड, ठीक है ठीक है ठीक है, सही है सही है सही, लर्न हो जाएगा ना इतना, बोलो। अब मेरी बात सुनो, अब मेरी बात सुनो, पांच स्टेप्स हो गए। अब इसमें आ जाओ। अच्छा मैं तुमसे क्या कह रही थी, एक बात बताना भूल गई, रेस्पिरेशन का मतलब क्या है? रेस्पिरेशन का मतलब स्लो ब्रेकडाउन है, ठीक है। ब्रेकडाउन का मतलब ऑक्सीडेशन है, ठीक है। स्लो ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज हो रहा है। तो देखो यार यहाँ पे एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड है ना। अब एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से क्या मिलता है तुमको? एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से हमको हमेशा कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। तो अब अपन कार्बोक्सिलिक एसिड बना लेते हैं। देखो इसको लर्न करना आसान है। पहले एल्डिहाइड और कीटोन बना लिए थे, फिर एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर दो, एसिड बना लेते हैं। देखो नेक्स्ट स्टेप, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट से one three bisphosphoglyceric acid, one three bisphospho glyceraldehyde से ग्लिसरिक एसिड बन गया, ग्लिसरिक एसिड या ग्लिसरेट, ठीक है जी। अब देखो इसमें एक अजीब चीज हुई है यार, एक फॉस्फेट और ऐड हो गया है ना। देखो ग्लिसरल्डिहाइड को देखो मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों सुनो, अगर तुमने मुझसे नहीं समझा ना ग्लाइकोलिसिस, तो ग्लाइकोलिसिस कभी समझ में नहीं आएगा। अगर मुझसे नहीं लर्न किया तो नहीं लर्न होगा। तो ऐसे डरना बंद करो, हाय मुझसे नहीं हो पाएगा मैम, पता नहीं क्या पढ़ाई जा रही है, तो Chemistry लग रहा है मुझे, तो Biology है भी नहीं। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता तुम लोगों को क्या लग रहा है, ये NEET में आना है तो तुमको ध्यान से लर्न करने ही पड़ेंगे स्टेप्स, ठीक है। अभी तक हमको जो मैंने पढ़ाया है वो लर्न हुए हैं। ग्लूकोज लो, ग्लूकोज में एक फॉस्फेट घुसा दो, एटीपी खर्च कर दो एक, क्योंकि एटीपी से ही फॉस्फेट फॉस्फेट लोगे, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। फिर ग्लूकोज की शक्ल नहीं पसंद आ रही, फ्रक्टोज में कन्वर्ट कर दो, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। फिर फ्रक्टोज को तोड़ना है, एक और फॉस्फेट घुसा दो, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, ठीक है। एक और एटीपी खर्च करना पड़ेगा क्योंकि आपको एक फॉस्फेट और घुसाना था। अब फ्रक्टोज में दो एटीपी, दो फॉस्फेट घुस गए, इसलिए फ्रक्टोज दो पार्ट्स में टूट गया, तीन कार्बन इधर तीन कार्बन इधर, तो ट्रायोस फॉस्फेट बन गया। इधर वाला एल्डिहाइड, इधर वाला आ, इधर वाला एल्डिहाइड, इधर वाला ketone. So glyceraldehyde three phosphate, dihydroxy acetone phosphate. Acetone का कोई काम नहीं है, वो सारा का सारा इसी में ही कन्वर्ट हो जाएगा एल्डिहाइड में। अब एल्डिहाइड की हमने धीरे धीरे ऑक्सीडेशन करनी है, तो यहाँ पे मैं बनाऊंगी ग्लिसरिक एसिड, ग्लिसरल्डिहाइड से ग्लिसरिक एसिड बना दिया। अब गलती यहाँ पे एक हो रही है कि यार यहाँ पे दो फॉस्फेट आ रहे हैं, वन थ्री बिस फॉस्फो आ गया, बिस फॉस्फो कैसे आ गया? या तो यहाँ पे एक एटीपी खर्च करना पड़ेगा, है ना। परंतु याद करो, याद इस तरीके से इसको याद रखो, ज़्यादा लॉजिक भी नहीं लगाने हमने। पांच स्टेप्स से पहले खर्चा करो, ये पांच स्टेप्स है ना, फाइव स्टेप्स यहाँ पे है। पांच स्टेप्स से पहले खर्चा करो, पांच स्टेप्स के बाद चीज़ें लेने का वक्त है, अब हम और खर्चा नहीं करेंगे, बहुत हो गया खर्चा।
कितना खर्चा हो गया? दो एटीपी का खर्चा हो चुका है पहले, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। ऐसे याद रखो, ग्लाइकोलिसिस दस स्टेप का वो है, साइकिल वो है, चेन है, पांच स्टेप्स तक हम खर्चा करेंगे, पांच स्टेप्स के बाद हम एक भी एटीपी खर्च नहीं करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। सो, अगर तुमको नया फॉस्फेट ऐड करना है ना तो ऐसे ही कर लो, एटीपी नहीं खर्च करूंगी मैं, क्योंकि तुम्हारे पांच स्टेप्स पूरे हो चुके हैं, छठे सातवें आठवें नौवें दसवें स्टेप में एक भी एटीपी खर्च नहीं करूंगी मैं, ठीक है। सो, बस रैंडमली फॉस्फेट ऐड कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, अपने को लॉजिक नहीं समझना है, अपने को लर्न करना है यहाँ पे, ठीक है। फॉस्फेट ऐड हो गया वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और तो और अब हमें वक्त है वापस चीज़ें निकालने का। एक फॉस्फेट की एडिशन से इतनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है कि हम एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड यहाँ पे बना सकते हैं। जबरदस्ती बना रहे हैं लेकिन बना सकते हैं। देखो जबरदस्ती तो नहीं बना रहे वैसे, देखो यहाँ पे, यहाँ देख रहे हो, एक मॉलिक्यूल NAD plus का ले लिया मैंने और उसमें एक हाइड्रोजन ऐड कर दी। ये H plus H plus क्या होता है, देखो ऐसे करते हैं हम, यहाँ पे दिख रहा है ना, NAD का एक मॉलिक्यूल लेते हैं जिसका पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। फिर हम इसमें H2 add करते हैं, हाइड्रोजन ऐड करते हैं। आगे आगे बना के बताती हूँ, रुक जाओ। देखो NAD इस प्रकार से होता है, इसमें हम हाइड्रोजन ऐड करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे NADH एक यहाँ पे आ गया। मान लो हम हाइड्रोजन को पार्ट में तोड़ देते हैं। देखो मैं Chemistry में बहुत ज़्यादा प्रोफिशिएंट नहीं हूँ, बट मैं इस तरीके से समझती हूँ इसको कि एक को H positive में तोड़ दो, एक को H negative में तोड़ दो, मान लो, ठीक है। H2 को H positive और H negative में तोड़ दो, H negative इसके साथ आके ऐड हो जाएगा पॉजिटिव के साथ, तो न्यूट्रल हो जाएगा NADH, एक H positive बच जाएगा तो NADH plus H positive ये बचता है, एक हाइड्रोजन आयन का रिलीज हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा लॉजिक है, ठीक है। तुम अगर Chemistry पॉइंट से इसको और अच्छी तरीके से समझ सकते हो तुम्हारी मर्जी है, पर तुमने याद क्या करना है, NAD को हम H2 से रिएक्ट करते हैं तो H2 में से एक H इसके पास आ जाता है तो H positive बच जाता है जो पड़ा रहता है, खुला पड़ा रहता है। NADH is a very very important compound. It is very different from NADPH2 जो अपन ने बनाया था, NADPH नहीं बनाया था वहां पे फोटोसिंथेसिस में, उससे बिल्कुल अलग है। NADPH एक रिड्यूसिंग एजेंट था फोटोसिंथेसिस वाला, ये रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। इससे हम आगे जाके ATP बनाएंगे। We will make lot of ATPs from this. आपको जान के खुशी होगी, एक एक NADH का मॉलिक्यूल तीन ATP produce करेगा आगे जाके, यहाँ पे नहीं प्रोड्यूस करेगा, अभी आगे प्रोड्यूस करेगा। तो हम बेसिकली बढ़िया चीज़ें बनाना शुरू कर गए हम सिक्स स्टेप में। आ जाओ पीछे आ जाओ।
देखो यहाँ पे एक फॉस्फेट के ऐड होने से इतनी एनर्जी रिलीज हुई है समहाउ कि एनएडी कन्वर्ट हो गया है एनएडीएच में प्लस एच पॉजिटिव में। ठीक है, यहाँ पे देखो इस चीज को तुम ऐसे भी समझ सकते हो, क्योंकि ग्लिसरल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन हो रहा है ग्लिसरिक एसिड में, तो एनएडी का रिडक्शन हो रहा है। देखो रिडॉक्स रिएक्शन होता है ना, किसी चीज का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो किसी का रिएक्शन रिडक्शन भी हो रहा है साथ में। सो ग्लिसरल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन हो रहा है ग्लिसरिक एसिड में, तो इसका रिडक्शन हो रहा है यहाँ पे। अब हम चीजें लेना शुरू कर रहे हैं। सिक्स्थ स्टेप में हमने एक छक्का मार दिया है, एनएडीएच बना लिया है। अब तो सारा आसान है साइकिल, अब तो बात खत्म हो गई, अब तो साइकिल आसान है बेटा जी, मिटा रही हूँ, अब आसान है, अब कोई दिक्कत नहीं है, अब तो बस मजाक है, नीचे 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 जाते रहो। One three bis phospho glyceric acid, अब तो इसी के साथ खेलते रहेंगे हम और कुछ नहीं है। देखो पहला इसमें से एक फॉस्फेट ऐड किया था, अब इसमें से एक फॉस्फेट निकाल दो, ठीक है ना, अपने को तो अब चीजें निकालनी है ना, चीजें अच्छी अच्छी बनानी है। एक फॉस्फेट निकाल दो, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बच गया, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। एक फॉस्फेट निकाला है वो एटीपी बनाने में काम आ जाएगा, एडीपी से एटीपी बन जाता है, एटीपी बन जाता है, ठीक है। पहले स्टेप में हमने एनएडीएच बना लिया, दूसरे स्टेप में एटीपी बना लिया, हमारी मर्जी है, हम जो मर्जी करेंगे, ठीक है। फिर कुछ नहीं करना, इसकी फॉस्फेट ग्रुप का पोजीशन चेंज करना है, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड से टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड करना है, कुछ नहीं है, फॉस्फेट ग्रुप चेंज किया है थ्री से टू, थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है जी। अब कुछ नहीं है, phosphoenol pyruvate PEP, PEP बनाना है, और पीईपी इससे यहाँ से पानी निकाल देते हैं, वाटर निकाल देते हैं, तो पीईपी बन जाता है। पीईपी एक बहुत हाई एनर्जी कंपाउंड होता है। पीईपी देखो याद करो, सी फोर साइकिल में किया था ना अपन ने, पीईपी एक्सेप्टिंग कंपाउंड है पहले वाला, कार्बन एक्सेप्टिंग। ये पीईपी में बहुत एनर्जी है, आओ इसकी एनर्जी निकाल दें। लास्ट स्टेप में पायरुवेट बनाओ, पायरुवेट बनाओ और एक एटीपी निकाल लो, एडीपी से एटीपी निकाल लो, ठीक है जी। अब देखते हैं कितना लर्न हो गया, देखते हैं कितना लर्न हो गया। शुरू करो।
ग्लूकोज से ग्लूको, पहले पांच तो तुमको लर्न हो गए होंगे ना, ग्लूकोज से glucose six phosphate, glucose six phosphate से, से fructose six phosphate, fructose six phosphate से दो फॉस्फेट लगाने, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, ठीक है। पहले स्टेप में एटीपी खर्च कर दो और इस वाले में कर दो जहाँ पे फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनाना है, फिर उसको दो में तोड़ दो, ट्रायोज फॉस्फेट, ट्रायोज फॉस्फेट, एक एल्डिहाइड एक ketone, glyceraldehyde three phosphate, dihydroxy acetone phosphate. Then glyceraldehyde को एसिड में कन्वर्ट कर दो, अब तो ऑक्सीडेशन ही करनी है ना, तो ग्लिसरल्डिहाइड को ग्लिसरिक एसिड में कन्वर्ट कर दो और एक फॉस्फेट और ठूस दो उसमें, ठीक है, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है। और यहाँ पे एक एनएडीएच बना लो, जबरदस्ती बनाना है, ठीक है, फॉस्फेट ऐड करो, एनएडीएच बनाओ। दूसरा, अब तो हम कह रहे हैं यार ज़्यादा फॉस्फेट हो गया, दो फॉस्फेट हो गए, एक फॉस्फेट निकाल लो, उस फॉस्फेट को लेके एटीपी बना लो और three phosphoglyceric acid, one three था पहले, अब थ्री रह गया, एक निकाल दिया। अब उसको आइसोमराइज कर लो, सिर्फ कुछ नहीं है, फॉस्फेट चेंज करना है, थ्री से टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, फिर फॉस्फोइनोल पायरुवेट, अंतिम में फॉस्फोइनोल पायरुवेट की एनर्जी निकाल लो और पायरुविक एसिड कन्वर्ट कर लो। हो जाएगा लर्न? मुझे नहीं पता यार, मुझे नहीं पता तुम लोगों को लर्न होगा या नहीं होगा, बोलो लर्न हो जाएगा? एटीपी बता दूं किस कहाँ पे कितने यूज हो रहे हैं, कितने बन रहे हैं। आमना इकबाल, अच्छा मैं साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटो क्या कहते हैं फोटो फॉस्फोराइलेशन में ना मैं एक क्लास बना देती हूँ अलग से डिफरेंट करने के लिए, हो जाएगा याद? हाँ जी हाँ जी, लीजिए। एटीपी देख लें, एटीपी देख लें कहाँ कितना खर्चा हो रहा है, आओ देखते हैं। देखो ग्लूकोज से, ग्लूकोज से पहले स्टेप में ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बनाने में एक एटीपी खर्च हुआ है ना, एक एटीपी खर्च हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे एक एटीपी खर्च हुआ है हमारा। फिर यहाँ से फ्रक्टोज सिक्स में कोई एटीपी खर्च नहीं हुआ। फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बाइफॉस्फेट बनाने में, फ्रक्टोज वन सिक्स बाइफॉस्फेट में एक और एटीपी खर्च हुआ है, यहाँ पे दो एटीपी खर्च हुए हैं ना, दो एटीपी स्पेंड हुए हैं। देन अगले स्टेप में कोई एटीपी खर्च नहीं हुआ, यहाँ पे ग्लिसरेल्डिहाइड बनाया था, ग्लिसरेल्डिहाइड बनाया था और यहाँ पे एसीटोन बनाया था, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट बनाया था। यहाँ पे कोई एटीपी नहीं खर्च हुआ, मतलब दो ही एटीपी खर्च हुए अपने, ऊपर ऊपर दो एटीपी खर्च हो गए। अब तो एटीपी निकालने का वक्त है, अब हर चीज़ को ट्वाइस करना पड़ेगा अपने को, क्योंकि यहाँ पे दो मॉलिक्यूल बने हैं ना, तो अल्टीमेटली दो मॉलिक्यूल बनते हैं पायरुवेट के एक ग्लूकोज से, तो मतलब जितना भी यहाँ पे यूज हो रहा है या बन रहा है वो ट्वाइस हो जाएगा। पहले ही स्टेप में जब यहाँ पे ग्लिसरिक एसिड बनाया, ग्लिसरिक एसिड बनाया तो यहाँ पे एक एनएडीएच बन गया, एक एनएडीएच बना था, लेकिन दो बनाएंगे हम क्योंकि यहाँ पे ट्वाइस होएगा सारा कुछ, प्लस टू एनएडीएच बन गया यहाँ पे, दो एनएडीएच बना यहाँ पे, मतलब एक ही बना है लेकिन क्योंकि दो मॉलिक्यूल्स पायरुवेट के बनेंगे तो टू एनएडीएच बन गया। अगले ही स्टेप पे यहाँ पे वन थ्री बिस फॉस्फो था ना, तो एक फॉस्फेट हमने बता हटा दिया था, थ्री ग्लिसरिक एसिड बनाया था हमने, थ्री ग्लिसरिक एसिड, एक फॉस्फेट ग्रुप इसका हटा लिया था, एक एटीपी बना लिया था, तो मतलब दो एटीपी यहाँ पे बन गया, दो एटीपी यहाँ पे बन गया। और अंत में याद करो थ्री ग्लिसरिक एसिड से टू ग्लिसरिक एसिड बनाया था, उसमें कोई यूज नहीं हुआ था, टू ग्लिसरिक एसिड से पीईपी बनाया था, उसमें कोई नहीं ना यूज हुआ था ना प्रकट हुआ था। अंत में जब हम पायरुवेट बनाते हैं, जब हम पायरुवेट बनाते हैं तो एक एटीपी यहाँ पे बनता है, तो मतलब दो एटीपी यहाँ पे बन गया प्लस टू एटीपी। तो टोटल में कितना एटीपी बना तुम्हारा, दो एटीपी यहाँ पे बना, दो एटीपी यहाँ पे बना, चार एटीपी बन गया। और खर्च कितना हुआ, दो एटीपी। यहाँ पे, यहाँ से पहले तो सब कुछ सिंगल है ना, यहाँ से ऊपर सब कुछ सिंगल है ना, तो दो एटीपी खर्च हुआ है, यहाँ पे दो एटीपी बना है और दो एटीपी यहाँ पे बना है, तो टोटल में दो एटीपी का फायदा हुआ अपने को। दो एटीपी खर्च हो गए, चार बने हैं, है ना, दो एटीपी खर्च हो गए ऊपर, चार बने हैं, डबल कर दिया ना मैंने यहाँ पे, चार बने, तो दो यहाँ पे खर्च हो गए, तो नेट दो एटीपी बना है। सो ग्लाइकोलिसिस का नेट प्रोडक्ट दो एटीपी होता है, पर दो एनएडीएच भी बना है जो कि आगे जाके मस्त एटीपी बनाएगा, ठीक है। एनएडीएच आगे जाके एटीपी में कन्वर्ट होएगा, लेकिन उसके लिए ना माइटोकॉन्ड्रिया चाहिए। अगर माइटोकॉन्ड्रिया आपके पास है तो आप एनएडीएच को एटीपी में कन्वर्ट कर सकते हो। तो मतलब अपने को फ़ायदा है, ह्यूमंस को फ़ायदा है, प्लांट्स को फ़ायदा है, हम इसको आगे जाके एटीपी में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। बैक्टीरिया को फ़ायदा नहीं है क्योंकि बैक्टीरिया के पास माइटोकॉन्ड्रिया नहीं, तो बैक्टीरिया के पास ये एनएडीएच बनता भी है ना, तो वो यूज़ नहीं कर पाता, आगे एटीपी नहीं बना पाता उससे। सो, अगर हम बात करें एटीपी बनाने की, तो एटीपी का नेट गेन दो ही है यहाँ पे। Are you, am I clear? बोलिए बोलिए, एम आई क्लियर हो जाएगा? दनियाल यूसुफ, नहीं, सेल यूनिट ऑफ लाइफ अभी नहीं हुआ है उस पर। बायोमोलिक्यूल्स हो चुका है प्लस पे, ठीक है, सेल साइकिल हो चुका है, लेकिन सेल एज सच वाला चैप्टर वो नहीं हुआ है। बायोमोलिक्यूल्स और सेल साइकिल हो चुका है, हो जाएगा ना? बोलो। चलो अब इसी चीज़ को पढ़ लें एक बार, रीडिंग मार लें एनसीईआरटी से। चलो रीडिंग मारते हैं एनसीईआरटी से। चलो एनसीईआरटी से रीडिंग मारोगे तो और समझ में आएगा, समझ रहे हो? आओ <clears throat> पहली बात तो सबसे इंपॉर्टेंट बात तो मैं बताना भूल ही गई यार, ग्लाइकोलिसिस ना तीन साइंटिस्ट ने वर्कआउट किया था। सेल में ऐसे छपा हुआ नहीं मिलता ना कि ग्लूकोज से ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट फ्रक्टोज, ऐसे नहीं ना, साइंटिस्ट को निकालने पड़ते हैं ना केमिकल्स की, किससे क्या बन रहा है किससे। तो तीन साइंटिस्ट थे, एमडन, मेयरहूफ और पार्नास, जिसने इसको डिस्कवर किया था। ई एम पी पाथवे भी बोल देते हैं हम इसलिए इसको। देखो, The term glycolysis has originated from Greek words glykos, which means sugar, and lysis, which means splitting. Sugar की स्प्लिटिंग है, शुगर का एक मॉलिक्यूल दो पायरुवेट में टूट जाता है, ठीक है। The scheme of glycolysis was given by Gustav Embden, Otto Meyerhof and J Parnas. इसलिए इसको ई एम पी पाथवे भी कह देते हैं, एमडन, मेयरहोफ, पार्नास, ठीक है जी। And is often referred to as the E M P pathway. तो आपको NEET में ये क्वेश्चन आ सकता है कि ई एम पी पाथवे क्या है। E M P pathway aerobic respiration का पार्ट है क्या एनारोबिक रेस्पिरेशन का पार्ट है? दोनों का ही पार्ट है। ग्लाइकोलिसिस एनारोबिक रेस्पिरेशन में भी होती है, एरोबिक रेस्पिरेशन में भी होती है। इनफैक्ट ग्लाइकोलिसिस ही एनारोबिक रेस्पिरेशन है। अगर वो आगे चल पड़ेगी, क्रेब्स साइकिल वगैरह हो जाएगा तो उसको एरोबिक रेस्पिरेशन बोलने लगेंगे, ठीक है। <clears throat> In anaerobic organisms it is the only process in respiration. Anaerobic में सिर्फ ग्लाइकोलिसिस ही होके हट जाता है, एरोबिक वालों में पहले ग्लाइकोलिसिस होगा, फिर क्रेब्स होगा, फिर ईटीसी होगा। एनारोबिक में सिर्फ ग्लाइकोलिसिस होके बात खत्म। Glycolysis occurs in the cytoplasm of the cell and is present in all living organisms. ये बात ध्यान रखो, तुम्हें कंफ्यूज करेंगे NEET वाले। ग्लाइकोलिसिस किस में मिलता है? All living organisms, only prokaryotes, only eukaryotes, ऐसे पूछेंगे। तो ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स में मिलता है। कहाँ पे मिलता है? साइटोप्लाज्म में मिलता है। कितना एटीपी गेन होता है? दो एटीपी गेन होता है। कितना एनएडीएच गेन होता है? दो एनएडीएच गेन होता है, ठीक है जी। In this process glucose undergoes partial oxidation. Complete oxidation नहीं है बेटा ये, कंप्लीट तो क्रेब्स और ईटीसी में जाके होगी। Partial oxidation to form two molecules of pyruvic acid. In plants this glucose is derived from sucrose. Plants में जनरली सुक्रोज के रूप में ट्रांसपोर्ट होता है, तो सुक्रोज फोटोसिंथेसिस में भी अल्टीमेटली सुक्रोज बनता है ना, तो उसको तोड़ना पड़ता है हमको, which is the end product of photosynthesis. Sucrose बनेगा फोटोसिंथेसिस से, फिर उसको ब्रेक डाउन करना पड़ेगा हमको। और फ्रॉम <clears throat> स्टोरेज कार्बोहाइड्रेट्स, मतलब अगर आपके पास सुक्रोज नहीं है तो आप स्टार्च से बना लो ग्लूकोज, बात तो वही है। Sucrose is converted into glucose and fructose by enzyme invertase, ये याद रखना है भैया, इंपॉर्टेंट एंजाइम है। And these two monosaccharides readily enter the glycolytic pathway. Sucrose, ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों ही एंटर कर सकते हैं, ठीक है। फ्रक्टोज पहले ग्लूकोज में कन्वर्ट होएगा, फिर एंटर हो जाएगा। Then glucose and fructose are phosphorylated to give rise to glucose six phosphate by the activity of the enzyme hexokinase.
ठीक है जी, ग्लूकोज पहले, यही चीज़ है, रिवाइज करा रही हूँ जो पढ़ा है। ग्लूकोज में पहले एक फॉस्फेट घुसा दो, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना दो हेक्सोकाइनेज की हेल्प से। This phosphorylated form of glucose then isomerizes to produce fructose six phosphate. Glucose six phosphate से fructose six phosphate. Subsequent steps of metabolism of glucose and fructose are same. आगे स्टेप्स तो सारे सेम ही रहेंगे, ग्लूकोज हो चाहे फ्रक्टोज हो। The various steps are depicted in figure, अपने को पता है। Glycolysis is a chain of 10 reactions under the control of different enzymes. Takes place in it takes place to produce pyruvate from glucose. ये भी अपने को पता है, पायरुवेट बनाना है अपने ग्लूकोज से। While studying the steps of glycolysis, please note that the steps at which utilization or synthesis of ATP और NADH takes place. भैया NCERT खुद कह रही है please take note of the steps जहाँ पे ATP बन रहा है या NADH बन रहा है। NEET में क्वेश्चन आएगा इससे। देखो ATP is utilized at two steps, याद रखना है, पहला स्टेप और फोर्थ स्टेप, फोर्थ नहीं third step. First in the conversion of glucose to glucose six phosphate and second in the conversion of fructose six phosphate to fructose one six bisphosphate, है ना। ग्लूकोज से ये बहुत बार बता चुकी हूँ, अब तो बताऊंगी भी नहीं। The fructose one six bisphosphate is split into dihydroxyacetone phosphate, जो एसीटोन बन गया, कीटोन बन गया, एंड थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, पागल, ठीक है जी, एल्डिहाइड बन गया, पागल है ना ये, फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड, पागल। We find that there is one step where NADH is formed from NAD. ये सिक्स स्टेप है, जब फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट दो में टूट जाता है, फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ही NADH बन जाता है। जब ग्लिसरल्डिहाइड ग्लिसरिक एसिड में कन्वर्ट होता है, वो ऑक्सीडाइज होता है, तो NAD reduce हो जाता है NADH में। This is when three phosphoglyceraldehyde is converted into one three bisphosphoglycerate या glyceric acid BPGA. Two redox equivalents are removed in the form of two hydrogen atoms from PGAL. तो वो जो हाइड्रोजन एटम्स थे ना, जो कि NAD के साथ जुड़ रहे थे, वो हमने ग्लिसरल्डिहाइड से ही निकाले थे, ठीक है। And transferred to molecule of NAD, और NAD को दे दिए थे, तो जो ग्लिसरल्डिहाइड था वो ऑक्सीडाइज हो गया, NAD reduce हो गया। PGAL is oxidized with inorganic phosphate to get converted into BPGA, जो बाईफॉस्फो, जो ग्लिसरिक एसिड बना था, है ना, वन थ्री बाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड बना था। तुमको कुछ समझ में आ रहा है कि मैं ऐसे ही बोली जा रही हूँ? साथ में एनसीईआरटी से पढ़ रहे हो तुम लोग? बोलो जल्दी बोलो, फिर क्लास खत्म करूंगी, क्लास खत्म करूंगी मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी बोलो। कुछ समझ में आ रहा है? एनसीईआरटी से लेके बैठ के पढ़ रहे हो, समझ में आ रहा है साथ साथ में? ठीक है मनीष, ओके।
आ रहा है ना? Very good very good very good. तो मतलब अब मैं ग्लाइकोलिसिस तुम्हारा पक्का समझूं, अब इसमें से पेपर डाल दिया करूं, अब मैं पेपर में डाल दिया करूं ग्लाइकोलिसिस जो अपन सच का सामना लेते हैं, है ना? अब तो तुम्हें आ ही गए। हाँ जी, अच्छा रोहित शर्मा, ओके आओ चलो। हाय बच्चों, the conversion of one three bis phosphoglyceric acid to three phosphoglyceric acid से भी एक एटीपी निकलेगा, पहले एक एनएडीएच फिर एक ATP, is also an energy yielding process. ATP निकलेगा, this energy is trapped by the formation of ATP. जो पढ़ा चुकी हूँ वही रिपीट हो रहा है यहाँ पे सारा। Another ATP is synthesized during conversion of PEP to pyruvic acid, जो लास्ट स्टेप है उसमें, ठीक है। Can you calculate how many ATP molecules are directly synthesized in the pathway from one glucose molecule? Directly synthesize तो टू ही हुए हैं बेटा, इनडायरेक्टली एनएडीएच से आगे जाके होंगे वो एक अलग बात है, डायरेक्टली तो टू ही बोलेंगे हम। ओके चलो भाई लोग, आई होप तुम लोगों को सबको समझ में आ गया है। मुझे बहुत ही खुशी होगी, मुझे बहुत ही खुशी होगी अगर तुम लोगों को ये चीज़ समझ में आ जाए। Thank you so much for attending the class and मुझे ये आश्वासन देने के लिए कि तुम लोगों को समझ में आ गया है। पूछूंगी बेटा कभी ना कभी तुम लोगों से क्वेश्चन पूछूंगी, पकड़े जाओगे नहीं समझ में आया तो, ठीक है। अगर तुम <clears throat> इससे ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से पढ़ना चाहते हो, जल्दी जल्दी सिलेबस पढ़ना चाहते हो, क्योंकि NEET में अब टाइम कम बचा हुआ है, बहुत बार रिवीजन करना चाहते हो, दो तीन बार मेरे साथ रिवीजन करना चाहते हो, पर्सनलाइज्ड अटेंशन के साथ पढ़ना चाहते हो, टेस्ट देना चाहते हो बहुत सारे, तो तुम प्लस ज्वाइन कर सकते हो। प्लस भी इस वक्त मैं इकोलॉजी पढ़ा रही हूँ, जिसको भी इकोलॉजी से डर लगता है वो अभी ज्वाइन कर सकता है। एक चैप्टर हो चुका है, तीन चैप्टर रह गए हैं, तो वो जो हो चुका है उसकी तुमको रिकॉर्डिंग मिल जाएगी, ठीक है। सो um, जैसे जैसे मैं सिलेबस पूरा कराती जा रही हूँ उतना ही सिलेबस मैं सच का सामना में भी डालती रहूँ। देखो तुम्हें देखा होगा तो मैं कभी भी मॉर्फोलॉजी वगैरह से नहीं डालती हूँ, क्योंकि वो मैं अभी मैंने पढ़ाई नहीं है, पर जैसे जैसे मैं पढ़ाती जाऊँगी मैं सारा सारा सिलेबस सच का सामना में इंक्लूड करती जाऊँगी, ठीक है। सो प्लस ज्वाइन करने के लिए आप कोड डाल देना ऋतु लाइव, तो दस परसेंट तुमको ऑफ मिल जाएगा, साथ में मेरी क्लासेस को तुम ज्वाइन कर पाओगे। Thank you so much, bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर दो ताकि तुम्हें मेरे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। टेलीग्राम पे आ जाओ, नहीं तो बेटर है, टेलीग्राम उससे भी बेटर है। और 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 वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, मुझे बहुत मज़े आएंगे अगर तुम वीडियो लाइक करोगे मेरी तो। Thank you so much, bye bye.